मेरे पास पूरा उनका लेटर पढ़ने की बजायर में उसका जिस्ट आपको बता देता हूँ उन्होंने एग्जेक्युटिफ के जुडिशिल एपॉइंट्मेंट्स के में इंट्रफेरेंस का एक बड़ा महतुपूर मामला हमारे इस चिठी में लिखके हमें बताया है कि इस रच जहां इंकाउंटर में जहां अमिज शाह एक्यूस थे गुजराथ हाई कोट के एक्टिंग चीफ जस्टिस रहते हुए जस्टिस पटेल ने इस रच जहां इंकाउंटर की सीबी आई से जांच की मांग की थी सीबी आई से जांच का ओर्डर दिया था इसके बाद Justice Patil Bombay High Court में चले गए उसके बाद Justice Patil करनाटका High Court में चले गए करनाटका High Court में वो Second Senior Most Just थे Chief Justice के retirement के बाद उन्हें वहां का Acting Chief Justice होना था करनाटका High Court का लेकिन इस सरकार के समय में कि वो एक्टिंग चीफ जस्टिस की तरह काम न कर पाएं क्यूंकि उन्होंने इश्रत जहां इनकाउंटर में CBI को जांच के ओर्डर्स दे थे उनका ट्रांसफर करनाटका हाई कोडर से मुंबई हाई कोड़ कर लिया जहां वो सीनियर टी में नीचे आ गए और एक्टिंग चीफ जस्टिस नहीं हो पाए और इसके बारे में जसी सचर ने जो शब्द कहें हैं, उनका कहना है कि घर को आग लग गई है घर के चराग से, यह कोलेजियम है जिसने जुडिशियल एंडिपेंडेंस का जो चराग था उसके हाथ में था, लेकिन उसने जुडिशियल एंडिपेंडेंस का हमारा ताना बना गर बना हुआ था उसको हमारे कॉलेजियम नहीं उस चिराग को हाथ में ले करके उसको आग लगा दी जो ताकत उन्हें की दी गई थी जजिस को ट्रांसफर करने की वो दी गई थी कि वो उस इंडिपेंडेंस को कायम रखें जजिस इस दबाव से बचे रहें लेकिन उस ट्र कॉलेजियम से सामने आई है और जैसे सचर यह उम्मीद करते हैं कि SCBA और Bar Council of India इस मामले में सही इनिशेटिव लेंगे प्रॉपर इनिशेटिव लेंगे और इसके इस तरह की घटनाओं को होने से रोकने में अपना रोल प्ले करेंगे लेकिन Supreme Court Bar Association का जहां तक हम रोल जानते हैं Supreme Court Bar Association के पदाधिकारियों के हमने जो रोल देखा है जो वो बयान देते हैं और जो वो बाते करते हैं वो तो हमने सुनी है लेकिन Intelligentsia का हिस्ता माना जाते हैं Lawyers हमने Judicial Independence से तालुक रखने वाले एक मामले में Supreme Court के एक Senior Advocate प्रशान भूशन को धकियाते हुए देखा Supreme Court Bar Association के Functionaries को President और Secretary Chief Justice के कोट में Senior Advocate प्रशान भूशन के साथ मारपीट पर उतरा है यह Judicial Independence का इसी के अलावा एक दूसरा वाकिया जिसका मैं गवा हूँ Petitions गलत भी फाइल होती हैं सही भी फाइल होती है जाट आरक्षन के मामले में Supreme Court ने राम सिंग वाले मामले में फैसला दिया था कि जाट आरक्षन नहीं होना जाए एक जाट नवयोक ने Supreme Court में Petition फाइल की और उसने उस मामले के रिव्यू के लिए एक Petition फाइल की या उसने एक नई Petition फाइल की उस मामले से संबंदे जो हमारे Chief Justice के कोर्ट में आई और Chief Justice ने उस ने कहा कि मैं Petitioner in person हिंदी में इस केस को आर्ग्यू करना जाता हूं और Chief Justice ने उस लड़के को ये कहा कि तुम जानते हो तुमने इस Petition में कोर्ट के बारे में क्या कहा है अगर मैं ये Petition इन वकीलों को यहाँ पर दिखा दो तो ये लोग तुम्हें यहाँ पर से बुरी तरह से पीट करके भगा देने और साथ में जो वहाँ वकील खड़े थे और जो Additional Solstice General कहे थे उनसे कहा कि ये Petition आप ले लीजी मने इस Petition को देखने पर कोई उस लड़के को फीट देता और साथ ही वो Petition उठा करके सामने लॉयर्स को दे रहे हैं कि आप इसे बेखें मतलब प्लेनली Chief Justice ने कहा कि इसने जुडिशरी के खिलाफ कुस कहने की हिम्मत की है और वाइल एक्सराइजिग इस जुडिशियल फंक्शन सिटिंग अट इस सीट उड़के सीट उड़के सीट उड़के सामने देखने को आ रहे हैं आज एक Petitioner को कहा गया है कि ये मेरे खिलाब बोल रहा है तो मिसे पीट दो कल को एक वकील को कहा जा सकता है कि इसने किसी जज्ज के खिलाफ किसे inquiry की डिमांड की है ये कहा है कि इन जज्ज ने कुछ गलत किया है और वकीलों को उकसाए जा सकता है कि ये इनने पीट दे Bar Council of India की जो हालत है आज सुबह कोट में जसिस आरके अगरवाल के हाँ Bar Council ने एक Resolution पास किया है और वो Resolution उन्होंने एप्लिकेशन के साथ जसिस आरके अगरवाल के कोट में आज सुबह पेश किया ये कहते हुए कि आप इस Resolution को एप्रूफ कर दीजिए हमने आप से इन्फॉर्मेशन के लिए आपके पास भेजा है आप इसे एप्रूफ कर दीजिए वो जिसकी कोई जरूरत नहीं है लेकिन अब Bar Council of India जो कुछ भी उल्टा सीधा काम करेगी उस पर सुप्रीम कोट की महर होगी Bar Council of India का जो एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान पिछले दिनों में रहा है वो यह रहा है कि उन्होंने सीनियर काउंसिल दुश्यन दवे एक्स प्रेसिडन सुप्रीम कोट Bar Association को नोटिस दे दिया कि आपका जो कंड़क्ट है वो इतना खराब है कि आपकी जो वकालत का लाइसेंस है वो कैंसल क्यों न कर दिया जा इसलिए कि उन्होंने कहा कि जुडिशियरी ठीक तरीके से अपना काम नहीं करें यह कहने की हिम्मत की कि जुडिशियरी को अपना काम कैसे करना चाहिए आज का जो उनका रिजलूशन है मनन कुमार मिश्रा बार कांसिल अफ इंडिया की जो चेयर्मेन है वो लगातार अपने कारेकाल को पिछले चार साल से एक्स्टेंड करते चले आ रहे हैं आज का उनका जो रिजलूशन से उनके पास किये हैं वो यह हैं कि सी सी टीवी कैमरा जहां भी वोटिंग हो यह लगाए जाए जो भी कैंडिडेट्स का कंड़क खराब हो उन लोगों को जीतने के बावजूद बार कांसिल इलेक्शन में इलेक्टेट डिक्लियर न किया जा एले इसे सामले मामने ट्राइबिशन के पास भीजे जाएं ट्राइबिशन से इन मामलों का फैसला आओना ना आने तक नए बार कॉंसिल ऑफ इंडिया या स्टेट बार कॉंसिल को देटीट्थ डिक्लियर नह किया जाए बाइपरीशन इंठ गजट नोटिफिकेशन जो मेरी समझ में आया वो ये आया कि वो और इलेक्शन्स हो जाने के बाद और अगले दो-चार साल तक अपने टेनियोर को एक्सेंड करना चाहरे है और सुप्रीम कोड बिल्कुल आँख बंद करके अच्छा आपका A एप्रूफ करना है ठीक है B C और क्या क्या आप चाहते है यह जो सिचुएशन है यह डिप्रेसिंग बहुत है और हम मतला आम तौर पर कोई सामाना सा आदमी इसके सामने सरंडर कर जाए लेकिन इसमें हम लोगों का मानना है तो इसलिए यह सब करना जरूरी था मैंने बीच में दो भेटनाएं बताने के लिए आपका दो मिनट ले लिया इसके लिए माफी चाहता हूँ और जो रिजिलूशन मेरे पास है वो रिजिलूशन प्रपोस रिजिलूशन यह हैं वसे मैंने इस बीच में बिना मैडम के इजाज़त के मैं एक सुझाव देना चाहता हूँ कि जो सुप्रीम कोड बार असोशेशन और बार काउंसिल अफ इंडिया के हालत है हमें इस मीटिंग से स्वाइद ये भी सोचना चाहिए कि कैसे इन इंस्टिउशन में वो लोग जो कि इन इंस्टिउशन को उनका सही रोल प्ले करने के दिशा में ले जा सकते हैं कैसे ऐसे लोगों को इन इंस्टिउशन के अंदर लाएं और ये वकीलों की अपनी लड़ाईगी मुझे लगता है कि मिस इंदरा जैसिंग को वकीलों की लंबे सी चली आ रही है ये मांग कि आप सुप्रीम कूर्ट बार असोशेशन के प्रेसिडेंट पोस के लिए कंटेस्ट करें इसे मनजूर करना से क्योंकि जब तक इस तरह के लीडर्शिप के बिना इंगी इंस्टुशन्स खड़े नहीं मैं मिसाल के लिए कह रहा हूँ अगर आप कुद नभी खड़े हूं तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस तरह के प्रोग्रेसिव लीडर्शिप इंस्टुशन को मिले SCBA को मिले, Bar Council of India को मिले में रिजलुशन सापके सामने आम पड़ रहा हूँ The House appreciates the initiative of the four judges who came out on January 12th of this year in alerting the nation to the danger posed by the arbitrary assignment of cases to benches of preference for the democracy in this country. We request the judiciary to clear the air and restore the confidence of the people in the functioning of the judiciary by giving a public statement and laying down rules for a more transparent and participatory functioning of the collegium system in addition to the reform of the rooster system. The House expresses its concern for the lack of independent mechanisms to entertain complaints and grievances against judges and supports the call made by the Chief Justices Gogoi and Chalmeshwar in the Karnan case for such a mechanism short of impeachment. This House further calls for the Bar Associations all across the country to defend the independence of the judiciary as a defender of the fundamental rights of the citizens. This House calls upon the President of India to immediately issue the warrant of appointment for all judges recommended by the Collegium of the Supreme Court including Indu Malhotra and Justice Kim Joseph. ये स्चयों चुशे अभरास आई वे वसे सह् pelaउана करने सास्सेचु जरा सिपकर अगर आप तौनि बजा करके भुआ र्रा सीदुशे। थे शहारीने विस शारी ऐसे एंखो तो आप तालीवजा करके भुनिम तुमस्शॉूक हो स्थप.永ग त झाल झाल